जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम आप लोग को बताएंगे कि साल 2022 में karwa chauth व्रत कब है। साल 2022 के karwa chauth व्रत की दिनांक तिथि बताएंगे, पूजा का शुभ मुहूर्त बताएंगे, पूजा की विधि बताएंगे, साथ ही साथ हम बताएंगे कि karwa chauth व्रत वाले दिन चंद्रोदय का समय क्या होगा। जी हाँ दोस्तों, karwa chauth व्रत से जुड़ी हम संपूर्ण जानकारी आज इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को देंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। दोस्तों, karwa chauth हिंदू सुहागिन महिलाओं का एक प्रमुख त्योहार है। इसे मुख्य रूप से उत्तरी और मध्य भारत में मनाया जाता है। यह कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को मनाया जाता है। मुख्य रूप से यह पर्व सौभाग्यवती स्त्रियां मनाती है। यह व्रत सुबह सूर्योदय से पहले करीब चार बजे के बाद शुरू होकर रात में चंद्रमा दर्शन के बाद संपूर्ण होता है। पति के सौभाग्य एवं लंबी उम्र हेतु हिंदू समुदाय की महिलाओं द्वारा प्रतिवर्ष एक दिन karwa chauth का पर्व मनाया जाता है। इस व्रत के दौरान महिलाओं को निर्जला व्रत रखना पड़ता है। अतः karwa chauth पति पत्नी के लिए साल का सबसे विशेष दिन होता है, जिससे उनके एक दूसरे के प्रति लगाव एवं प्यार और अधिक बढ़ जाता है। बदलते परिवेश के साथ न सिर्फ यह karwa chauth का व्रत सुहागिन महिलाएं करती है, बल्कि कुमारी कन्याएं भी भविष्य में सुंदर, निरोगी, सौभाग्य पति की कामना के लिए निर्जला व्रत रखती है। समय की बात करें तो यह व्रत सुबह सूर्योदय से लेकर रात को चंद्रमा निकलने तक रखा जाता है और रात को चांद के दीदार के साथ ही महिलाओं द्वारा चंद्रमा को अर्घ अर्पित कर पति के हाथों द्वारा जल ग्रहण कर इस व्रत को खोला जाता है। इस दिन महिलाएं विशेष रूप से भगवान श्री गणेश एवं माता चतुर्थी की पूजा अर्चना करती है प्रदोष काल में। बात करें साल 2022 में karwa chauth व्रत की दिनांक एवं तिथि का, तो साल 2022 में karwa chauth व्रत 13 अक्टूबर 2022 गुरुवार के दिन रखा जाएगा। चंद्रोदय का समय क्या होगा वो डिटेल्स हम स्क्रीन पे दे दे रहे हैं। चतुर्थी तिथि का आरंभ कब से है, चतुर्थी तिथि का समाप्त कब से होगा, उसका भी डिटेल्स हम स्क्रीन पे दे दे रहे हैं, आप उसे ध्यान से देख लेंगे। karwa chauth व्रत की पूजा की विधि क्या है, तो चंद्रमा को हिंदू धर्म शास्त्रों में उम्र, सुख समृद्धि और शांति का कारक माना गया है। पौराणिक मान्यता है कि चंद्रमा की सच्ची श्रद्धा से पूजा करने पर वैवाहिक जीवन सुखी होता है और पति की आयु लंबी होती है। इसलिए karwa chauth व्रत में मुख्य रूप से चंद्रमा की पूजा की जाती है। व्रत वाले दिन आपको सुबह सूर्योदय से पूर्व स्नान कर लेना है। karwa chauth के दिन महिलाएं निर्जला उपवास रखेंगी, आपको निर्जला उपवास रखना है इस दिन। संध्या को पूजन के स्थान पर दीवार पर गेरू से फलक बनाकर चावल को पीस ले। इस विधि को करवा धरना के नाम से जानते हैं। उसके बाद दीवार पर कागज पर भगवान शिव और कार्तिकेय की प्रतिमा बनाई जाती है। विधिवत पूजन कर karwa chauth की कथा का श्रवण किया जाता है। पूजन के बाद चंद्रमा को अर्घ देने की परंपरा है। चंद्रमा को अर्घ छलनी के ओट से दिया जाता है और करवे के पानी को पिया जाता है। इसके बाद पति से आशीर्वाद लेकर महिलाएं अपना उपवास खोलती। उम्मीद करती हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स।